नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका UPSC EDDA247 पर देगे इसरो ने हाल ही में जो कमर्शिल सेक्टर है उसमें अपना कदम रखा है और कदम रखते ही यतिहास रज़ दिया है बिल्कुल सही बात है पहला जो कमर्शिल प्रिक्ष्टन है वो सफल हो चुका है यहाँ आप देख सकते हैं इसरो एंटर इंटू कॉमर्शिल लॉंच मार्केट बाई प्लेसिंग 36 वन वेब सेटलाइट्स इंटू और्बिट तो और्बिट में जो वन वेब कमपनी है उसके 36 सेटलाइट्स को इसरो ने जो लॉंच है वो कर दिया है वो भी सक्सेस्फुली अब दीखे काफ सेटलाइट को प्रक्षेपन करना बहुत ही बड़ी बात होती है और पहले बार में ही ऐसा होना वास्तम में काफी बड़ी बात है इसलिए इसरो ने इस पेस जगत में फिर से अपना डंका बजा दिया है और दूसरी सबसे बड़ी खुशकवरी यह है दोस्तों कि जो चंद कर रहे हैं कि कब चंदरियान 3 जो है वो लॉंच होगा क्योंकि यहाँ पर पूरी पूरी तयारिया जो है वो इसरो के दोरा कर ली गई है यहाँ पर एक ट्वीट भी आप देख सकते हैं All India Radio News के दोरा एक ट्वीट किया गया है कि Indian Space Research Organization ने कहा है कि चंदरियान 3 मिशन जो है वो लॉंच होगा June next year में क्योंकि चंदरियान 3 जो है वो almost ready है यह कहा है इसरो के चीफ ने तो देखिए यहाँ पर इसरो ने काफी बड़ी जो करिश्माई चीजें है वो करी है recently कुछ दिनों में अब यह OneWeb के 36 satellite लॉंच कर दिये हैं अचा आप यहाँ पर इस वीडियो मे देख सकते हैं exactly आत्री को आकाश को रॉशन करता हुआ S200 बूस्टर्स वामन नार्मल यहां हम इसके कंपन महसूस कर रहे हैं इस निवस को हम समझते हैं इस निवस के जुड़ी वी जित्ती भी डिटेल इंफरमेशन हैं वो आपको इस बूस्टर्स नार्मल इस वीडियो में जरूर मिलेगी इसे प्रसुत करता हूँ मैं आपके सामने मेरा नाम है सुरफ स्वामी और देखे आपके लिए अड़ा 247 लेके आया है एक बिग सेलेक्शन डेज देखे बहुत ही शांदर ओफर हैं अड़ा 247 के इतिहास में शायद ऐसा कभी नहीं हुआ कि प्राइस जो है इतनी ड्रॉप की गई हो स्कॉलर्शिप आपके लिए और अगर आप स्टेट PCS की या UPSC की त्यारी करना चाहते हैं तो इससे बैतर मौका आपके लिए कभी नहीं मिलने वाला है यहाँ पर यह स्टेट PCS का महापैक आपको सिर्फ 3000 रुपे में मिल रहा है वो भी double validity के साथ में मतलब 2 साल के लिए आप live classes ले सकेंगे test paper दे सकेंगे mens की त्यारी कर सकेंगे और ऐसाई है UPSC के महापैक के लिए भी 10,000 रुपे के अंदर आपको बहुत ही comprise में 2 साल की पूरी validity के साथ में UPSC का महापैक मिल जाएगा उसके साथ UPSC के जितने भी batches हैं दोस्तों अगर आप serious होकर त्यारी करना चाते हैं तो 8,000 रुपे में आप UPSC का कोई भी course enroll कर सकते हैं state PCS के batch आपको सिर्फ 2,000 रुपे मिल रहे हैं फिर आप चाए बिहार से belong करें, आजस्तान से belong करें मद्यपरदेश से belong करें या फिर उत्तरपरदेश से belong करें, किसी भी state PCS के आप exam के त्यारी कर रहे हो आपके लिए सिर्फ 2,000 रुपे के अंदर state PCS का course आपको मिल जाएगा optional course सिर्फ 4,000 रुपे में तो आपके लिए जो selection का revelation है वो लेकर आया है adda 247 लेकिन adda 247 के उपर इस offer का लाव उठाने के लिए आपको website विजिट करनी होगी या application पर आपको इस course को purchase करना होगा, उसके लिए दिकि आपको discount code का ज़रू ध्यान रखना है Y572 यह जो discount code है जब तक आप इसको नहीं लगाएंगे तब तक आपको इस price segment में course देखने को नहीं मिलेंगे for example यह दिए आपको UPSC का महापैक enroll करना है तो आपको यहाँ पर 5572 जो coupon code हो लगाना होगा आपको दिख रहा होगा यह Y572 जो coupon code है यह लगाने के बाद ही आपको 30,000 रुपे का discount मिलेगा और सिर्फ 9,199 रुपे के अंदर आपको UPSC का महापैक वो भी double validity के अंदर मिल जाएगा मलब पुरे 2 साल के लिए pre, man, c, set सबकी live classes आप ले सकेंगे बहुत ही शांदार बात है ओफर का फाइदा उठा कर discount code आपको Y572 ज़रूर लगाना है नहीं तो आप इस over का फाइदा नहीं उठा पाएँगे और अपनी जो तैयारी है उसको आगे बढ़ाईए विवार को 12 बजे देर राद बिटेन की जो संचार network one wave के चत्तिय सुबग्रे हैं वो इस्तरों के द्वारा लॉंच कर दिये गए हैं और सबसे करिश्माई बात ये है कि ये सबी जो अबग्रे है वो सबसे भारी रोकेट GSLV MK3 के द्वारा लॉंच किये गए हैं दोस्तो चार मिशन लॉंच किये गए हैं GSLV MK3 के द्वारा चारों के चारों सक्सेस्फुल रहे हैं और इसको लो अर्थ और्विट में सफलता पुर्वक इस्तापित कर दिया गया है और ISRO ने इसकी पूष्टी भी अब कर दी है काफी बड़ी बात है दोस्तों वास्तम में ISRO के द्वारा जिस तरीके से एक के बाद एक मिशन को सक्सेस्फुली लॉंच किया जा रहा है भारत जो है इस पेस जगत में अपना डंका जो है बजाते ही जा रहा है अचार ये जो जितने भी सेटलाइज थे ये एक कम्मिनिकेशन नेटवर्क कमपनी है जिसका नाम है वन वेब उसके द्वारा उसके बनाएवे सेटलाइट से जिनको लॉंच रिसेंटली किया गया है और दीखें ये एक ग्लोबल कम्मिनिकेशन कमपनी है और इसका जो मिशन है वो ये है कि लो अर्थ और्विट में लगबग 600 अर्थली जो सेटलाइट है वो लॉंच कर दिये जाएं और इसरो ने इन में से 36 सेटलाइट जो है वो लो अर्थ और्विट में लॉंच कर दिये हैं तो ये चीज़ आपको जुरू धान रखनी है One Wave Solutions इंगलेंड की एक कमपनी है और लंदन में इसका हेड़कॉर्टर है और इसरो का ये पूरी तरीके से पहला एक कमर्शल मिशन था अब देखे ये जो प्रक्षेपन किया गया है ये आंदर परदेश के स्री हरी कोटा से किया गया है और रिसेंटली देखे हुआ क्या है कि इसरो की जो एक कमर्शल शाखा है जिसका नाम है न्यू इस्पेस इंडिया लिमिटेड न्यू इसे कहा गया है उसने एक साइन कॉंट्रेक्ट किया था वन वेप के साथ ने जो सैटलाइट है उनको लॉंच करने का तो आपको ये जरू ध्यान रखना है इसरो की जो कमर्शल ब्रांश है उसका नाम है न्यू इस्पेस इंडिया लिमिटेड अब देखें ये जो मिशन है ये इतना स्पेशल क्यों है क्योंकि यहाँ पर जो पैलोड है उसकी वजन आप देख सकते हैं पांच हजार साथ सो चाहनवा किलोग्राम का ये पैलोड है पहला भारती रोकेट है ऐसा जिसमें इतना भारी पैलोड जहे लगाया गया है और जो जो जीएसल वी एमके 3 है ये आठ हजार केलो तक के सेटलाइट का वजन जहे वो उठा सकता है ये इसकी करिश्माई बात है और यहाँ पर LVM3M2 पहला कोमर्शल मिशन है जो इसरो के द्वारा सक्सेस्फुली लौंच कर दिया गया है बारा बच के साथ मिनिट पे ये सेटलाइट जहे उसकी लौंचिंग शिरी हो रिकोटा से हुई थी और सोशल मिडिया पे देखे इस पुरी जीत की खुशकवरिया इसरो को दी जा रही है इस तरह की जो इमेजेज है वो शेर भी की जा रही है कि एक जमाना था 1963 के अंदर जब पेलोड को इस तरीके से लेकर जाया जाता था जब इस तरह की स्थापना हुई थी उससे पहले क बाते हैं और आज इस रो जो है 55,000 किलो के पेलोड के साथ में जो स्टिलाइट है वो आराम से लौँच कर देता है अचा लो अर्थ और्बिट की बात काफी ज्यादा हो रही है तो इसको समझना काफी ज्यादा ज़रूरी है लो अर्थ और्बिट जह होता क्या है देखे ल लो अर्थ और्बिट जह है वो पर्थवी की सबसे नीचली जो कक्षा है वो आप मान सकते हैं इसकी उचाई जह है पर्थवी के चारो और से लगबग 1600 किलोमेटर से 2000 किलोमेटर के बीच की होती है यह पर्थवी का सर्फेस है और यह जो आप यह पीली बाउंडरी ग्लास पर आउर होती है यही कारण होता है कि लो अर्थ और्बिट में उपगरेत तेजी से चलता है और इसे निशाना बनाना आसान काम नहीं है या आप यह मान सकते हैं कि इसको एक्जेक्ली सही लोकेशन पर सेट करना किसी रोकेट को जार आसान काम नहीं है लेकिन इसरो ने यह जो करिश्मा है वो करके दिखाया है और इसी वज़े से देखिए दुनिया की सबसे काम्याब Space Agency जो है वो ISRO को माना जाता है कई देश इसकी इस बात को mention कर चुके हैं अपने news के अंदर अपने statement में और ISRO की जो बात है वो शायद ऐसी बात किसी भी देश में नहीं है आना कि देखिए अगर हम बात करते हैं तो NASA, ROSCOSMOS ये सब चीजे जाकसा ये सब चीजे हैं जैसे जाकसा जापान की है ROSCOSMOS जो है वो रशिया की है NASA अमेरिका की है आर्थिक इस तरफर हम देखते हैं तो काफी बड़े मने मिशन इन्हों ने लाँच किये हैं लेकिन काफी चीजे ऐसी हैं जो ISRO ने कम बजट में लाँच करी हैं और उनसे ज्यादा सक्सेस्फुली अटेंट में करी है तो ये काफी बड़ी बात है और ISRO को ये सब चीजे ही काफी ज्यादा स्पेशल बनाती है अचा ISRO की स्थापना कब हुई थी तो 1969 में ISRO की स्थापना हुई थी और दुनिया की सबसे कामियाब Space Agency जो है वह ISRO को माना जाता है 84 सी Space Mission जो है 7 अगस 2022 तक लौंच किये गए थे ISRO ने जिसमें से 66 सफल हैं ऐसा किसी भी देश की Space Agency ने अभी तक नहीं किया है कि इतनी ज्यादा मात्रा में जो जो मिशन है वो successful हुए हो और पांच जो है आंसिक सफल है केवल दस ही उनमें से ऐस सफल थे और सो से अधिक जो विदेशी Space Mission है उनमें भी ISRO जहे शामिल हो चुका है आज तक ISRO के अधियास में किसी भी Space Launching के अंदर एक भी विक्ति की जान नहीं गई है जबकि दुनिया में ऐसी कोई Space Agency नहीं है जिसके Mission को Launch करते समय किसी विक्ति की जान ना कई हो लगबग एक से दो Casualities तो हर Mission में होती है लेकिन ISRO के नाम ये एक तरीके से खिताब है कि आज तक ISRO के अधियास में कोई भी Mission अगर Launch हुआ है कोई भी चीज हुई है तो एक भी Casuality नहीं हुई है एक भी विक्ति की जान जो है वो नहीं गई है या आपको ज़रूर ध्यान रगना है अमेरिका के NASA, European Antrix Agency या फिर रूस की रॉस कोस्मोस जैसे Antrix Agency या जो है भले ही आर्थिक रूप से बहुत ज़्यादा मजभूत हो लेकिन Antrix Mission सुरू करने की सफलता के मामले में ISRO से आगे अब तक कोई भी नहीं आया है तो ये भारत के लिए वास्ता में काफी बड़ी बात है ISRO के लिए तो है ही लेकिन इंडिया के लिए ग्लोबली ये जीत दिलाता है इंडिया को इसलिए आप समझ भा रहे हैं इतने भारी भारी पेलोड के साथ में ISRO जहे वन वेब जीसी कमपनियों के 36 सेटलाइट सिर्फ पहली बार में हाला कि शायर ये कोमर्शिल प्रक्षेप्पन होगा लेकिन पहली बार में इजीली सफलता पुरवक लाउंच कर देता है ये वास्ता में काफी बड़ी बात है दोस्तों अगर आपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो आज ही सबस्क्राइब करें और वीडियो को लाइक शेर करना बिल्कुल भी ना भूले दोस्तों धन्यवाद